हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले Byju's Baroda T twenty challenge की जो मैच है F I G versus C H A के जो तीन, इसकी तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स हम देखने वाले, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आया मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर हमें क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक यहाँ पे टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएटर टीम पर क्लिक करना है, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को आपको लेना है, किसको नहीं लेना है और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, वो भी मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। My team पर क्लिक करके पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ, जो सबसे ज़बरदस्त है। दोस्तों सबसे पहले टीम में मैंने कीपिंग में एक ही ऑप्शन चूज़ किया है। यहाँ पर ऑफकोर्स तीन ऑप्शन है मेरे पास और इसमें से पहले ऑप्शन को मैंने चूज़ कर लिया ए राय को। बाकी किसी और कीपर के साथ मैं अभी नहीं जाऊंगा। बैटिंग के सेक्शन पे चलते हैं तो बैटिंग के सेक्शन में मैंने ए जोशी को ले लिया, ए कुमार को ले लिया और D N Patel. D N Patel of course हमारे हर टीम में रहेंगे दोस्तों। बाकी कुछ चेंजेस हम ज़रूर करेंगे अगले टीम में। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो ऑलराउंडर्स में आप देख सकते हैं दोस्तों, मेरे पास तीन ऑलराउंडर है यहाँ पे। बी पटेल को ले लिया, पी प्रजापति को लिया और जे भट्ट को लिया। तीनों ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया दोस्तों। ज़रूर आप इन तीनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, इन तीनों के साथ जा सकते हैं। अगर गेंदबाजी की बात करें तो मेरे पास गेंदबाजी के सेक्शन में चार गेंदबाज है। जे चंद को मैंने ले लिया है, उसके बाद के भारवड़ को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया, आ, उसके बाद आर लिम्बानी को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया और चौथे जो गेंदबाज है जो सबसे बढ़िया है अभी तक, सबसे ज़बरदस्त फॉर्म में, वाई सिंह को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो कुल मिला के देख सकते हैं मेरे पास एक कीपर है, तीन बैट्समैन, तीन ऑलराउंडर और चार गेंदबाज मेरे पास है। तो चार सभी ने अभी तक, इन सभी ने अब तक सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस किया है। तो ज़रूर आप इन सभी के साथ अगर जाएंगे तो आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, फिर ग्रैंड लीग, लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। अब हमें बेस्ट टीम तो बन चुके हैं, लेकिन बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन चूसने के लिए, चूज़ करने के लिए कैप कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा दोस्तों। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैंने पी प्रजापति को इस टीम का कैप्टन बनाया। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इन पर भरोसा किया है, तो हम भी अगर इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाते तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। वही अगर वाइस कैप्टन की बात करें तो मैंने ए राय को वाइस कैप्टन बनाया, जो काफ़ी अच्छे कीपर है। हालांकि इन पर थोड़ा कम लोगों ने विश्वास किया है, लेकिन अगर सोचिए दोस्तों ये अगर सक्सेस हो जाते हैं तो हमें ये सबसे ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं दोस्तों, ग्रैंड लीग जिता सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में हमें अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकते हैं। तो इसीलिए मैंने थोड़ा हट के यहाँ पे वाइस कैप्टन चूज़ किया है। लेकिन दोस्तों इनका परफॉर्मेंस के बारे में किसी से कम नहीं दोस्तों, उल्टा ये सबसे बेस्ट है कीपिंग में, सबसे ज़्यादा पॉइंट उन्होंने दिए तो अच्छे खासे प्लेयर है दोस्तों, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं एज ए वाइस कैप्टन। फिर से बात कर लेते हैं, टीम प्रयोग कर रहा हूँ मैं दोस्तों, तो ए राय को लिया है ऑफकोर्स मैंने पहले ही बता दिया। उसके बाद मेरे पास तीन बल्लेबाज है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ए जोशी को, ए कुमार को, डी एन पटेल को। इस तरह से तीन बल्लेबाज है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो ये भी मेरे पास तीन है। बी पटेल को मैंने ले लिया है, पी प्रजापति को लिया और जे भट्ट को इस टीम में शामिल कर लिया। गेंदबाजी की अगर बात करें तो मेरे पास के भारगढ़ भारवड़ को मैंने लिया है, आर लिम्बानी को लिया है, जे चंद को लिया है और वाई सिंह को लिया। तो इस तरह से सभी के सभी अच्छे खासे प्लेयर हैं और सभी के सभी हमें अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, तो ज़रूर आप इन इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो दोस्तों ऑफकोर्स मैं आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करने की सलाह दूंगा। इस टीम को स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके इसे वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि ये सबसे बेस्ट टीम है दोस्तों। ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। अगर आपको फिर से बता दूं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं, तो मैंने इस टीम का कैप्टन बना है पी प्रजापति को और वाइस कैप्टन ए राय को। दोनों के दोनों हमें डबल पॉइंट दे सकते हैं। जैसे कि पी प्रजापति तो ऑलराउंडर ही दोस्तों, तो हमें बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। वही अगर डबल पॉइंट दे सकते हैं तो इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। वही अगर बात करें ए राय की तो ये भी हमें डबल पॉइंट दे सकते हैं, इनको मैंने वाइस कैप्टन बनाया। ये दोस्तों बैटिंग तो अच्छी कर ही लेते हैं, साथ ही साथ कीपिंग में हमें एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट दे सकते हैं, जैसे कि स्टंपिंग, रन आउट या फिर कैचिंग में हमें एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया। तो ज़रूर आप इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। सबसे बड़ी और मेन बात तो ये है कि ए राय पर किसी मतलब ज़्यादा किसी ने इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं बनाया, लेकिन हमने बनाया दोस्तों। और ये अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर देते हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदा होगा, हम ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर हो सकते हैं। तो इस तरह से ये टीम काफ़ी अच्छे बन चुके हैं। फिर से कहूँगा इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। जैसे कि देख पा रहे हैं मैंने कीपिंग में यहाँ पे चेंजेस कर लिए, ए शिरके को लिया है, बाकी किसी और कीपर के साथ मैं नहीं जाने वाला हूँ। कीपिंग के सेक्शन की बात होने के बाद अब बैटिंग के सेक्शन पे चलते हैं, तो मैंने यहाँ पे ए कुमार को लिया, डी एन पटेल को लिया और आर जाधव को लिया। तो कुछ चेंजेस मैंने यहाँ पे कर लिए दोनों। ये तीनों भी अच्छे खासे बैट्समैन हैं दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों के साथ भी जा सकते हैं, इन तीनों पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो पिछले टीम में मेरे पास तीन ही ऑलराउंडर थे, लेकिन मैं इस टीम में चार ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ। बी पटेल को लिया है, पी प्रजापति को लिया है, जे भट्ट को लिया है और आखिर में एच घालीमट्टे को इस टीम में शामिल कर लिया है। पिछले टीम में हम इनको नहीं ले पाते तो ज़रूर इन्होंने भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है और अच्छा खासे फॉर्म में, तो ज़रूर आप इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे भी मेरे पास तीन गेंदबाज यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने यहाँ पे भी एक चेंज कर लिया है, एस चौधरी को इस टीम में शामिल कर लिया। पिछले टीम में हमारे पास ये नहीं थे। पी घोड़ा गोदा घोड़ादरा को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया और वाई सिंह को भी ले लिया। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से दो चेंजेस है मेरे पास गेंदबाजी में, तो ज़रूर आप इन तीनों पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है दोस्तों। फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है और देख लेना है कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया डी एन पटेल। जी हाँ दोस्तों, इनको भी कैप्टन बनाना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि ये भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में और अच्छे खेल रहे हैं, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं एज अ कैप्टन। वही वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे मैंने वाई सिंह को वाइस कैप्टन बनाया। जी हाँ दोस्तों, वाई सिंह को वाइस कैप्टन बनाया, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर टीम प्रीव्यू कराता हूँ तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने कीपिंग में चेंज कर लिया है, ए शिरके को लिया है। उसके बाद मेरे पास तीन बल्लेबाज है, ए कुमार, डी एन पटेल और आर जाधव। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो पिछले टीम में मेरे पास तीन ही ऑलराउंडर थे, लेकिन मैं इस बार चार ऑलराउंडर के साथ जाऊंगा और वो कुछ इस तरह से रहेंगे, बी पटेल, एच घालीमट्टे, पी प्रजापति और जे भट्ट। इसके अलावा मेरे पास पिछले टीम में चार गेंदबाज थे, लेकिन इस टीम में मैं तीन ही गेंदबाजों के साथ जाऊंगा, वो कुछ इस तरह से रहेंगे, एस चौधरी, पी घोड़ा घोड़ादरा और वाई सिंह। यहाँ पे भी मैंने दो चेंजेस कर लिए दोस्तों, दोनों अच्छे खासे चेंज किए। जो अच्छे प्लेयर गए हैं उनकी जगह पे मैंने जो प्लेयर लिए वो भी काफ़ी बढ़िया है, तो ज़रूर आप इन सब पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। फिर से इस टीम को मैं कहूँगा ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस बार आप इस टीम को स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। दोनों के लिए आप इस टीम को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फिर से कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा अगर ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन स्मॉल लीग के लिए यूज़ ही नहीं कर सकते, इस ऐसा मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करने के, के का इसलिए कह रहा हूँ कि मैंने इस बार चार ऑलराउंडर्स को इस टीम में शामिल कर लिया है, यानी चार ऐसे प्लेयर है जो तो दोस्तों आपको डबल पॉइंट दे सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों में, और चारों के चारों अच्छे खासे फॉर्म में है, तो ज़रूर आप इन चारों को अपनी टीम में शामिल करेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो इस तरह से काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है दोस्तों। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि ग्रैंड लीग के लिए ही यूज़ करना है। तो एक ग्रैंड लीग लगा दीजिए, एक स्मॉल लीग लगा दीजिए, तो फ़ायदा होगा दोस्तों। वही कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो पिछले टीम में मैंने डी एन पटेल को कुछ भी नहीं बनाया था, इनको कैप्टन बना रहा हूँ। काफ़ी अच्छे फॉर्म में अच्छे खासे बैटिंग कर रहे हैं, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं। इनके फॉर्म का अगर फ़ायदा उठाना है तो इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन ज़रूर बनाना होगा। मैंने यहाँ पे उनको कैप्टन बना लिया और वाई सिंह को मैंने वाइस कैप्टन बनाया। ये भी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और विकेटें इनको भी अच्छी खासी मिल रही है, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। एज अ वाइस कैप्टन इनको ज़रूर चूज़ करते हैं। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों शुरुआत में ही बता दूं कि थोड़ी ये रिस्की टीम है, तो आ, सबसे पहले कीपिंग के सेक्शन पे हम आ चुके हैं। दो कीपर के साथ मैं जाने वाला हूँ। ए राय को तो मैंने लिया ही है, लेकिन एम तुफेल को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। उनके साथ साथ दो कीपर यानी मेरे पास बैटिंग की अगर बात करें तो मेरे पास यहाँ पे भी एक चेंज मैंने किया है जो कि थोड़ा रिस्की ज़रूर है। बी भोईते को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। इनका मिला जुला परफॉर्मेंस है, इतना बढ़िया भी नहीं और इतना ख़राब भी नहीं। उसके अलावा भी मेरे पास दो बैट्समैन है, डी एन पटेल ऑफकोर्स मेरे पास रहेंगे और आर जाधव को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर जैसे कि आपको पता है दो कीपर लिए है, उसकी वजह से मेरे पास तीन ही ऑलराउंडर रहने वाले और वो बी पटेल है, पी प्रजापति है और जे भट्ट को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। ये तीनों तो काफ़ी बेस्ट ही है दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे मेरे पास के भारवड़ को मैंने वापस ले लिया है, आर लिम्बानी को लिया है और वाई सिंह को लिया है। तो इस तरह से ये कॉम्बिनेशन मेरे पास पहले नहीं था दोस्तों, इसी टीम में मैंने इस तरह से कॉम्बिनेशन किया है। हालांकि इन तीनों को मैंने पिछले दोनों टीमों में मिलकर लिया है, लेकिन इस तरह से नहीं लिया, मतलब इन तीनों को साथ में नहीं लिया था, तो इस टीम में मैंने ज़रूर ले लिया है। काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है दोस्तों, थोड़ी रिस्की ज़रूर है लेकिन फिर भी अच्छी टीम में कंटिन्यू पर क्लिक करके देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन भी मैंने काफ़ी अच्छा चूज़ कर लिया है, जैसे कि मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ। बी पटेल को मैंने कैप्टन बनाया, ये तो काफ़ी बेस्ट है दोस्तों। साथ ही साथ मैंने जे भट्ट को वाइस कैप्टन बना लिया है, ये भी अच्छे खासे खेल रहे हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं और लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों एक बार टीम प्रीव्यू कर देता हूँ। तो यहाँ पे जैसे कि आपको दिख रहा है, मैंने यहाँ पे दो कीपर को शामिल कर लिया, ए राय और एम तुफेल को। एम तुफेल का परफॉर्मेंस की बात करें तो थोड़ा ख़राब है दोस्तों, लेकिन अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। सब साथ ही साथ मैं और एक प्लेयर के बारे में बताऊंगा दोस्तों, पी भोईते ए और एम तुफेल, इन दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब, मतलब थोड़ा ख़राब है दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे दोनों को तो एक एक ट्रम्प कार्ड बोल के यूज़ करूँगा दोस्तों, क्योंकि अगर ये दोनों अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते तो काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है, काफ़ी कम लोगों ने इनको टीम में लिया है। तो अगर आप इन दोनों को टीम में ले लेते और ये दोनों अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर देते, सिर्फ और सिर्फ एज अ प्लेयर मैं ले रहा हूँ दोस्तों, कैप्टन और वाइस कैप्टन भी नहीं बनाने वाला, लेकिन ये एज अ प्लेयर भी अगर आपको अच्छे पॉइंट दे देते तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि काफ़ी कम लोगों के पास ये रहने वाले। तो आपको ये ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर करा सकते हैं। तो वही फिर से बात कर लेते हैं ए राय और एम तुफेल को मैंने ले लिया। उसके बाद बैटिंग में पी भोईते और D N Patel are Jadhav को लिया है। अगर गेंद यहाँ पे ऑलराउंडर्स की बात करें तो पिछले टीम में चार ऑलराउंडर थे, इस टीम में तीन ही ऑलराउंडर के साथ में जाऊँगा। पी पटेल, बी पटेल को लिया है, पी प्रजापति को लिया है, जे भट्ट को लिया है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो के भागरवड़ को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, आर लिम्बानी को लिया है और वाई सिंह को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो दोस्तों मैं ज़रूर कहूँगा इस टीम को भी सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि जो भी मैंने यहाँ पे रिस्की प्लेयर लिए हैं वो अगर चल जाते तो ग्रैंड लीग में आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है उनकी वजह से। लेकिन स्मॉल लीग में ऐसा नहीं रहता है दोस्तों, एक भी रिस्की प्लेयर आपने ले लिया और वो अगर नहीं चलता है तो आपको लीग हार जाते हैं। तो इसीलिए ये लीग स्मॉल लीग के लिए थोड़ी रिस्की है, अगर आप चाहे तो ज़रूर लगा सकते हैं, लेकिन थोड़ी रिस्की टीम है स्मॉल लीग के लिए तो सोच समझ के यूज़ कीजिएगा, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा, क्योंकि अगर ये दोनों चल जाते हैं, जैसे कि मैंने आपको रिस्की दो प्लेयर बताए, तो वो आपके ट्रंप कार्ड साबित हो सकते हैं। तो इसीलिए मैंने इस तरह से टीम बनाई, तो आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर आप इस टीम को भी मल्टीपल, आप इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा। मल्टीपल टीम लगाएंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं। पाँच दस पंद्रह बीस इस तरह से टीमें लगाएंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप अलग अलग कॉम्बिनेशन के साथ लगाते हैं तो एक आध कॉम्बिनेशन भी आपको ग्रैंड लीग जिता सकता है, या फिर दो चार कॉम्बिनेशन आपको अच्छी खासी अर्निंग करा के देता है तो भी प्रॉफिट हो सकता है। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको कुछ भी चेंजेस करने हैं या फिर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन से सहमत नहीं है तो ज़रूर चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। काफ़ी अच्छी टीमें बनी है और काफ़ी मतलब आपको तीनों टीमें ग्रैंड लीग भी जिता सकती है या स्मॉल लीग भी जिता सकती है। तो I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.